Hi everyone, welcome to my channel Shri ka Jahan. आज हम बनाएंगे hari mirch ki sabji. ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है और अगर आपको तीखा और चटपटा खाना पसंद है तो आप इस hari mirch ki sabji की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो आइए अब हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। hari mirch ki sabji बनाने के लिए मैंने 250 ग्राम हरी मिर्च लिया है और इसे मैंने धो के अच्छे से पोंछ लिया है। और अब हम इसे बीच से कट कर लेंगे और इसके बीज निकाल लेंगे। ये देखिए, मैंने हरी मिर्च को बीच से कट कर लिया है और इसका बीज भी निकाल लिया है। अब हम इसका मसाला रेडी करेंगे। तो अब हम एक बाउल लेंगे और उसमें एक चम्मच सरसों का पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। अगर आपका हरा मिर्च ज़्यादा तीखा है तो आप लाल मिर्च पाउडर नहीं भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और अब हम इसमें थोड़ा पानी डालेंगे और सभी मसालों को मिक्स कर लेंगे। मैंने यहाँ घर का बना हुआ आम का अचार लिया है, आप इसके जगह Aamchur powder यूज़ कर सकते हैं। अब हम नेक्स्ट प्रोसेस पे चलते हैं। तो यहाँ मैंने गैस ऑन करके गैस पे पैन चढ़ा लिया है और इसमें तेल डाला है और अब हम तेल को गरम कर लेंगे। तेल गरम हो गया है तो अब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसमें मिर्च डालेंगे। मिर्च डालने वक्त थोड़ी सावधानी रखें, इसके छींटे आ सकते हैं। इसे मिक्स कर लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। मिर्च फ्राई हो गया है तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए, इसे हम अलग निकाल के रख देंगे और सेम पैन में हम तेल डालेंगे और तेल को गरम कर लेंगे। तेल गरम हो गया है तो अब हम इसमें थोड़ी सी राई डालेंगे, एक चम्मच लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसे चलाते हुए लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। लहसुन फ्राई हो गया है तो अब हम इसमें मसाले डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। मसालों को हम तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। मसाले अच्छे से पक गए हैं तो अब हम इसमें फ्राई किया हुआ मिर्च डालेंगे और इसे मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें एक कप पानी डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे।
इसे मिक्स करने के बाद हम इसमें आम का अचार डालेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। इसे मिक्स कर लेंगे और इसे ढक के एक से दो मिनट तक पकाएंगे। दो मिनट हो गया है तो अब हम ढक्कन हटा के इसे चेक करेंगे। तो ये देखिए, हमारी मिर्च की सब्ज़ी बन के तैयार है। इसे हम मिक्स कर लेंगे और गैस को ऑफ कर लेंगे। अब हम इसे सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। तो ये हमारी मिर्च की सब्ज़ी तैयार है खाने के लिए। आप इसे रोटी, paratha और बिरयानी के साथ खा सकते हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल Shri ka Jahan को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें। इससे मेरे सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगे।